हेलो फ्रेंड, आज छोटे से साड़ी के पीस से बनाएँगे बहुत ही सुंदर सा DIY फ्रेंड, वीडियो को लास्ट तक देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो ये हमने दो पीस लिए हैं कपड़े के, तो ऊपर जो है वो हमारा साड़ी वाला है और नीचे का प्लेन कपड़ा है। तो चलिए इसको हम पहले इस पर सादा सिलाई लगाएँगे हम। तो यहाँ से हम सिलाई लगाएँगे, यहाँ से सिलाई लगाएँगे, दोनों साइड लगाएँगे, यहाँ पे भी लगाएँगे और यहाँ से नहीं लगाएँगे, यहाँ पर भी नहीं लगाएँगे, सिर्फ दो साइड हमें सिलाई लगाना है इसमें। तो यहाँ से सिलाई लगाएंगे, दोनों साइड हमने सिलाई लगा ली है। अब जो स्केल है हमारे पास, कुछ भी ले सकते हैं आप, जितना चौड़ा रखना चाहते हैं उतना चौड़ी चीज़ लेके इसमें हम पूरे में निशान लगाएंगे। तो हमने स्केल ले लिए, हम स्केल से निशान लगाएंगे इसमें और बहुत सुंदर सा हमारा DIY बनेगा। फ्रेंड, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनेगा। जबकि हम मार्केट से लाते हैं तब तो हमें बहुत महंगा पड़ता है, और अगर हम घर पर बनाएं थोड़ी सी मेहनत लगाने के बाद हम अपने घर पर बहुत सुंदर सा एक, एक या हज़ारों DIY बना सकते हैं। बस थोड़ी सा, थोड़ी सी मेहनत लगाने की ज़रूरत पड़ती है। तो हमने बराबर बराबर में सारे निशान लगा लिए हैं और यहाँ पर भी इसी तरह से निशान लगाएंगे। तो ये भी निशान हमारे लग गए हैं। अब हम बीच से सीधे सीधे निशान को खींच लेंगे, इन्हीं निशानों पर हम सिलाई लगाएंगे। इस से ये हो जाता है कि हमारे बराबर में एकदम सिलाई लगती है और जो हमारे जो इसके ब्लॉक्स हैं जो बराबर बराबर रहते हैं, तो इसलिए हमने स्केल से पूरे में निशान लगा लिए हैं। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कटिंग कर देंगे। तो चलिए अब दिखाते हैं, इसकी पहले कटिंग करते हैं फिर दिखाते हैं आगे ये हमारा क्या बनने वाला है। और हमें मार्केट से लाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, इतना सुंदर सा हमारा DIY बनेगा फ्रेंड। तो देखिए हमने निशान लगा लिए, अब चलते हैं मशीन की तरफ। तो देखिए हमने सिलाई लगा ली है, जैसे हमने निशान लगाए थे उन्हीं पर सिलाई लगाई है। पीछे की साइड हमारा जो प्लेन है उसमें अच्छे से दिख रहा होगा आप लोगों के लिए। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कटिंग कर देंगे। और जो नीचे वाला जो रेड कलर का कपड़ा है वो हमारा एकदम बराबर था, चौकोर था। जो ऊपर वाला छोटा बड़ा हो जाता है तो उसको हम उसी के नाप से कटिंग करके जो फालतू कपड़ा है उसकी हम कटिंग करके निकाल देंगे। तो हमारा एकदम बराबर रहेगा, चौकोर रहेगा, जिससे ये थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। अगर हम इस कपड़े की कटिंग नहीं करेंगे तो अच्छा भी नहीं लगेगा देखने में। तो ये एकदम रेडीमेड जैसा बनाएंगे। और ये हैं हमारी इसी साड़ी के पीस हैं। तो हमने एक साड़ी में पायदान बनाया है, एकदम बहुत ही सुंदर सा मार्केट जैसा हमारा पायदान बनेगा। और बराबर बराबर देखिए पीस हैं, इसकी जो हमने पट्टियाँ निकाली हैं वो एकदम बराबर है। इसको हम चौकोर कर लिए हैं, हमने चार पलट हो गए हैं। अब इसमें पिन लगाएंगे, पिन की मदद से इसमें हम जो हमने जो ब्लॉक्स बनाए हैं इसमें अब इसको डाल लेंगे।
बहुत आसानी से पड़ जाएंगे फ्रेंड, कोई दिक्कत नहीं। बहुत अगर पतली रखोगे तो आपको ये जो कपड़ा अंदर इसके डाल रहे हैं इसको पतला लेना पड़ेगा, चौड़ी रखोगे तो आप लोग चौड़ा कपड़ा लेके डाल सकते हैं। वैसे मीडियम अच्छा लगता है, हमने मीडियम ही रखा है। इस तरह से हम निकाल लेंगे, पूरे में निकाल के फिर दिखाएंगे हम आप लोगों के लिए इसका फाइनल लुक कितना अच्छा आ रहा है। एकदम हमारा कपड़ा डिज़ाइन वाला है तो हम इसको ऊपर रखेंगे डिज़ाइन वाले को। इसी तरह से देखिए निकल आया और बिल्कुल बराबर ही बराबर है हमारा कपड़ा। चलिए इसी तरह से हम सारे जो इसमें ब्लॉक्स बनाए हैं इसमें कपड़े को डालेंगे पिन की मदद से। अब कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, कुछ कपड़ा नहीं लगा है, बिल्कुल बेकार चीज़ से हमने बनाया। ये हमारे पास साड़ी पड़ी हुई थी और इस समय तो सर्दियों में धूप नहीं निकलती है तो सूखने की भी बहुत दिक्कत होती है। हमारे जो पायदान होते हैं doormat, तो इसके लिए मैंने सोचा चलिए इस साड़ी का बनाते हैं कुछ नया, कुछ अलग हटके, और जो हम बहुत ही कम समय में बना सकते हैं और कुछ भी नहीं लगा है इसमें बनाने में। और बहुत सुंदर गुदगुदा पायदान हमारा बनेगा, एकदम doormat बहुत ही अच्छा लगेगा। इसी तरह से सारी पट्टियाँ इसके अंदर डालेंगे, फिर दिखाएंगे इसका हम फाइनल लुक डालने के बाद। तो देखिए ये है, हमने डाल ली सारी पट्टियाँ और ये हमने पुरानी शर्ट ली थी तो इसको भी हमने ज्वाइन कर लिया है। और जो हमारा जो बना रहे हैं हम doormat, तो इसको हमने सीधा लिया है और जो हमारी शर्ट थी उसको भी सीधा लिया है। तो दोनों साइड उल्टा, ये भी उल्टा हो गया रेड वाला, नीचे वाला वो भी उल्टा है। तो इसके बराबर से हम इसको कटिंग कर लेंगे और इस पर हम सिलाई लगाएंगे। अगर आप लोगों की सिलाई मशीन नहीं चल रही है तो इस पर हाथ से पट्टी लगा लें, हमारी तो सिलाई मशीन चल जाएगी इस पर, क्योंकि हम पट्टी नहीं लगाएंगे, इसी तरह से बनाएंगे। चारों तरफ से जो कपड़ा एक्स्ट्रा है इसकी हम कटिंग कर देंगे। तो इस पर हम सिलाई तीनों साइड सिलाई लगाएंगे, एक साइड हम खुली छोड़ देंगे। इसमें यहाँ से सिलाई लगाएंगे, यहाँ से लगाएंगे और यहाँ से एक साइड को खुला छोड़ेंगे। तो चलिए आ गए हैं मशीन पर, सिलाई हमने लगा ली है और कितना अच्छा लग रहा है एकदम। इसके जो ब्लॉक्स हैं वो बराबर बराबर हमने जैसे स्केल की मदद से निशान लगाए थे तो उसी पर हमने सिलाई लगाई है, एकदम बराबर ब्लॉक्स आ रहे हैं इसके। और इस पर हमने सिलाई लगा ली चारों साइड। जो जो कपड़ा एक्स्ट्रा है उसको हम कटिंग कर देंगे। यहाँ से भी सिलाई लगाई है और यहाँ से भी सिलाई लगाई है। देखिए ये वाली साइड है, इसको हमने खुला छोड़ दिया। अब इसको हम सीधा करेंगे, इस तरह से पलटेंगे। तो अभी सीधा करके फिर दिखाते हैं कितना सुंदर लग रहा है हमारा, बिल्कुल फ्री में बना है doormat. और हमें सर्दियों में तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है जब नहीं सूखते हैं, क्योंकि बच्चे छोटे छोटे होते हैं, भिगो देते हैं बार बार, कहीं कुछ गिरा के, कहीं कुछ गिरा के, तो इसलिए हमने अपने घर पर बनाया है। सिर्फ एक साड़ी की पीस से बनाया है। साड़ी भी पूरी नहीं थी, पूरी साड़ी होती तो बहुत ही सुंदर बनता है, एकदम थोड़ा सा बड़ा बन जाता। तो हमारे पास जितनी साड़ी बची हुई थी तो उसका ही हमने बना लिया है और साड़ी को ही अंदर इसमें भर दिया है। देखिए हमने सीधा कर लिया। सीधा करने के बाद इसमें कोई हमें कोर भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। बहुत ही सुंदर बना है हमारा doormat. तो इसमें ये एक साइड जो सिलाई बची थी वो रहेगी ये लगाने के लिए, तो इस पर हम अभी सिलाई लगाएंगे, फिर इसका दिखाते हैं फाइनल लुक कैसा आ रहा है, कितना सुंदर लग रहा है देखने में। चाहे तो बाथरूम के पास यूज कर सकते हैं या किचन में हम खाना बनाते हैं खड़े होकर, तो सर्दियों में हमें ज़रूरत पड़ती है तो इस पर खड़े हो जाएं, नीचे बिछा के आराम से इस पर खड़े होकर हम खाना बना सकते हैं, तो हमारे पैर भी ठंडे नहीं होंगे। तो देखिए हमने सिलाई लगा ली है और बहुत ही सुंदर लग रहा है, एकदम फ्रेंड गुदगुदा हमारा doormat बनके तैयार हो गया है। तो इस तरह से अगर आप लोगों के पास साड़ी है, दुपट्टा है, बच्चों के छोटी छोटी पिजामी है, बहुत सारे ऐसे कपड़े हैं इसमें भर जाते हैं। तो देखिए हमने बना लिया है, कितना सुंदर लग रहा है, एकदम बहुत ही गुदगुदा है। इसमें हमने किनार भी नहीं लगाई है, इस तरह से हमने बनाया है फ्रेंड। तो ये बनाने का आइडिया आप लोगों के लिए ज़रूर पसंद आया। पसंद आया तो हमारी वीडियो को लाइक भी करें, पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें। बस इतनी ही रिक्वेस्ट है आप सबसे। तो मिलेंगे एक और वीडियो के साथ इसी तरह से, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, have a nice day.